हेलो फ्रेंड्स, ओपलेट्स में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा का तो बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। तो आज का जो टॉपिक है वो सैमसंग कंपनी का CRT TV है, पंद्रह इंच का। तो इसका क्या प्रॉब्लम है? इसका प्रॉब्लम कस्टमर का यही बोलना है, इसमें पिक्चर तो नहीं आ रहा है इसका, मतलब टीवी कभी कभी चालू हो रहा है, कभी कभी चालू ही नहीं होता है। एक बेला एक बेला लग जाते हैं लेकिन तब भी चालू नहीं होता है, ठीक है। कभी कभी रात को चालू हो जाता है, कभी कभी सुबह चालू हो जाते हैं लेकिन रात को नहीं चलते हैं। तो ऐसा ही इसका प्रॉब्लम है। तो आप लोग देख सकते हैं जो इसका इंडिकेटर है यानी एलईडी है, देखिए ऑलवेज ब्लिंक कर रहा है, ओके। तो ये जो ऑलवेज ब्लिंक का प्रॉब्लम है सैमसंग कंपनी का, क्योंकि अभी तो ये ऑलवेज ब्लिंक कर रहा है और कभी कभी क्या होता है, कभी कभी ये टीवी जो है चलने लगता है। तो देख, तो चलिए आज आप लोगों को दिखाएंगे आज इसी टॉपिक का जो क्रिटिकल, बहुत ही क्रिटिकल फॉल्ट है, दिमाग घूम जाएगा यार, लेकिन आपको मालूम नहीं चलेगा कि कहाँ से क्या हो रहा है। तो चलिए पूरा वीडियो देखिए, आपको पूरी जानकारी मिलेगा सैमसंग का। आ, क्योंकि सैमसंग और मार्केटिंग जो बोर्ड होते हैं यानी अलग कंपनी का अलग रूल्स होते हैं। तो चलिए वीडियो के थ्रू आपको दिखाते हैं। तो मॉडल नंबर आप देख सकते हैं, पंद्रह इंच का samsung tv है। तो गाइड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे जो इसका बोर्ड है, ये ओरिजिनल बोर्ड है सैमसंग कंपनी का। तो हो क्या रहा है इसमें, अब मैं दिखा रहा हूँ आपको बहुत अच्छा से, आप देखिए इस बोर्ड को, जो ओरिजिनल बोर्ड है सैमसंग का। तो अब मैं इसको दिखाऊंगा आपको जी कहाँ से कितना वोल्टेज मिलना चाहिए जो सैमसंग का, क्योंकि हर एक कंपनी का हर एक अलग-अलग रूल्स होता है, अलग-अलग प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो मैं दिखाऊंगा, थोड़ा सा मैं क्लीन कर लेता हूँ इसको, थोड़ा सा गंदगी है तो क्लीन कर लेता हूँ। तो चलिए बने रहिए वीडियो के साथ। और दोस्तों पूरा वीडियो आप देखिए, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी स्किप करते हैं तो आपको बहुत जानकारी जो है छूट जाएगा। तो बहुत अच्छा से आप काम सीख सीख सकते हैं। मेरे जो इस चैनल है, इस चैनल के वीडियो देख के आप बहुत अच्छा से काम सीख सकते हैं घर में बैठ के ही। तो आप ध्यान से देखिए जो मैं दिखा रहा हूँ। देखिए अभी भी क्या हो रहा है, अभी भी इंडिकेटर यानी एलईडी जो टीवी का, वो अभी भी ग्लो हो रहा है, ऑलवेज ग्लो हो रहा है, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा इसके लिए, फर्स्ट टाइम जो कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए आपको ऑन टेन सप्लाई, जो एस टी सप्लाई जाते हैं ना, उस वोल्टेज को चेक करना पड़ेगा। तो देखिए मैं इस वोल्टेज को चेक कर रहा हूँ और वोल्टेज जो हमारा है वो सही है, 115 यानी 115 वोल्टेज है, ठीक है, जो एस टी में जा रहा है ट्रांसफार्मर से यानी सेकेंडरी सेक्शन में। तो देखिए वो सप्लाई हमारा सही है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि ऑलवेज ब्लिंक हो रहा है, तो एस टी में जा रहा है और उसका कलेक्टर में भी जा रहा है, यानी आउटपुट जो लगा हुआ है वहाँ पे आउटपुट भी ये वोल्टेज जा रहा है। तो चलिए अब आपको और कुछ इसका जो इम्पोर्टेंट वोल्टेज होते हैं वो सब वोल्टेज दिखाऊंगा। तो देखिए मैं वर्टिकल में जब मैं देख रहा हूँ कि पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई वर्टिकल आईसी में जा रहा है, यानी देखिए मैं बोला आपको फर्स्ट टाइम कि ये जो टीवी है कभी-कभी चलने लगता है। तो देखिए अभी ऑटोमेटिक चलने लगा, क्योंकि अगर टीवी नहीं चलता, अगर एसटी नहीं होता तो हमारा वर्टिकल सेक्शन में वोल्टेज नहीं आता, क्योंकि वर्टिकल सेक्शन में वोल्टेज एसटी से ही आ रहा है। तो देख सकते हैं आप, आपको बहुत और भी दिखाएंगे कि आखिर इसका रीज़न क्या हो सकता है ऐसा प्रॉब्लम होने का। तो ड्राइवर पे आपको वोल्टेज देखना पड़ेगा, ड्राइवर पे कितना वोल्टेज है। तो देखिए ड्राइवर पे वोल्टेज 12 वोल्ट 13 वोल्ट है, जितना कि काफ़ी है उतना रहना चाहिए, जितना रहना चाहिए उतना ही है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं परफेक्टली वोल्टेज है ड्राइवर पे। आप चलाते हैं कि ड्राइवर के साथ जो ट्रांजिस्टर रहता है उसके आईसी से जो पाल्स आते हैं बेस में, उस पाल्स को चेक कर रहा हूँ। तो देखिए आईसी से पाल्स आ रहा है। आपको कहाँ चेक करना है, जो बेस पिन है यानी आईसी, देखिए इस रेजिस्टेंस के थ्रू ये जो मिडिल पिन है इसका कलेक्टर, कलेक्टर में वोल्टेज आ रहा है, ड्राइवर, ड्राइवर से आ रहा है, ठीक है। तो देख देखिए आप, और क्या हो रहा है बेस में, बेस में देखिए 0.5 या 4 आप अगर आपको शो होगा तो आप जान लीजिए कि आईसी हमारा रेडी है, यानी स्टैंड बाई रेडी है उस ट्रांजिस्टर के बेस में, बेस पिन में। तो देखिए रेजिस्टेंस देके आईसी के पास जा रहा है, यानी आईसी से पाल्स आता है यहाँ पे, ओके। तो आपको बहुत ही आसान तरीके से मैं समझ रहा, समझा दे रहा हूँ कि देखिए वहाँ पे रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस से क्या हो रहा है, आईसी तक इसका लाइन एक ही है, हम्म, तो उतना दूर तो सही है, यानी आईसी हमारा सही है। आप देखिए यहाँ पे वोल्टेज रहता है जो, तो दिखा रहा हूँ गाइड्स, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक आईसी रहता है जो रेगुलेट आईसी है, हम्म, स्टैंड बाई के लिए। तो देखिए इसका 10 नंबर पिन में कितना वोल्टेज है, 5 वोल्टेज। तो ये जो आईसी है सब 3.3 उसका 9 नंबर पिन में। तो ठीक है मैं वोल्टेज माप लेता हूँ, उसके बाद बोलता हूँ आपको। और 7.9, तो जितना वोल्ट मैं जैसे मेजर कर रहा हूँ बस आपको ऐसे ही मेजर करना है, क्योंकि samsung tv में ये जो रेगुलेट यानी सिस्टम स्टैंड बाई के लिए जो आईसी है, ये आईसी सब बोर्ड में एक ही रहता है, सैमसंग कंपनी का मैक्सिमम बोर्ड में ही एक ही रहता है, ठीक है। तो मैं जैसे मेजर कर रहा हूँ ये वोल्टेज आपको सेम मेजर करना है, ठीक है। कहीं पे भी अगर आपको प्रॉब्लम दिखे तो उस लाइन को आपको ट्रैक करना पड़ेगा। हम्म, तो देखिए इतना तो, तो सही है। अभी 8 वोल्ट मिलना चाहिए जो 1 नंबर पिन है यहाँ पे। तो देखिए ये भी वोल्टेज परफेक्टली है, ओके गाइड्स। तो यहाँ पे जो भी आप लोग देख वोल्टेज देखा है यहाँ पे सब वोल्टेज ओके है, फिर भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो क्यों, म-, मतलब क्या आप क्या बोलेंगे इसको कि आखिर क्या हो रहा है इसमें।
तो देखिए मैं 180 सप्लाई वोल्टेज चेक कर रहा हूँ, 166 वोल्टेज मतलब एस टी बन रहा है अभी, अभी तो बनने लगा, ठीक है गाइड्स। तो क्या बोलेंगे आप लोग, तो देखिए बहुत क्रिटिकल फॉल्ट है, ओके। क्योंकि एक बात मैं बोल देता हूँ आप लोगों को, ये जो सैमसंग कंपनी का है, इसका अगर आउटपुट में कोई भी कोई भी कंपोनेंट्स ख़राब हो, कोई भी गड़बड़ हो, तो ये क्या करेगा, एलईडी ऑलवेज ब्लिंक होगा, कभी कभी टीवी चालू हो जाएगा, कभी कभी नहीं होगा। तो आपको देख के कुछ पता नहीं चलेगा, आउटपुट सेक्शन का फॉल्ट होता है तो ऐसा होता है कभी। तो क्या होता है, मार्केटिंग यानी मार्केट में जो अलग टीवी है, वीडियोकॉन कंपनी, चाइना कंपनी, ठीक है, उसका अगर आउटपुट में शॉर्ट सर्किट है, कोई भी कंपोनेंट्स ख़राब है, तो क्या हो जाता है, वो एक्सटर्नल यानी सेट ही चालू नहीं होगा, उसका इंडिकेटर भी नहीं चला, आउटपुट कट जाएगा। तो यहाँ पे आउटपुट नहीं कटे, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे देखिए ये जो दो पीएफ आपको दिखाई दे रहा है samsung tv में रहेगा, ये दो पीएफ होता है, बहुत ख़राब होता है, ये अंदर अंदर ही ख़राब होता है, आपको बाहर से देख के कुछ पता नहीं चलेगा। हम्म तो इसको मैं खोलूँगा, ये जो दोनों पीएफ है, ये दोनों पीएफ को मैं मैं खोल दूँगा। हम्म और खोलने के बाद आपको मैं दिखा रहा हूँ इसका मान कितना है। तो इसका मान देख सकते, तो देखिए गाइस, हमें खोलते खोलते एक पीएफ जो है फट गया। तो देख सकते हैं इसका अंदर कितना लूज हो गया था, कितना मतलब वीक हो, दुर्बल हो गया था ये जो पीएफ है। तो देखिए इसका जो फट भी गया खोलने वक्त, तो इसका मान है six hundred eighty one two K V, okay, यानी 2000 वोल्ट। टू के वी मतलब होता है, के वी का मतलब होता है वोल्टेज का, और टू के वी यानी 2000 वोल्ट। तो गाइड्स आपको समझ में आया के वी का मतलब हुआ जो हज़ार में इसको कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए मैं दो जो पीएफ है वो दोनों पीएफ को मैं लगा दिया इसमें, और पीएफ को लगाने के बाद मैं सेट पे लाइन दे रहा हूँ, और आपको देखिए वहाँ पे जो इंडिकेटर है, मैं इंडिकेटर को दिख रहा हूँ कि इंडिकेटर देखिए नहीं जल रहा है, यानी जो टीवी है ये टीवी अभी चालू हो जाएगा, और आखिर ये जो प्रॉब्लम आ रहा था ये प्रॉब्लम भी हमारा नहीं आएगा। तो खास करके samsung tv में ही ऐसा होता है कि आउटपुट में गड़बड़ रहता है, तो ये जो है ब्लिंक कर रहा था, आ, करेगा इसका जो एलईडी है। तो आप लोग ध्यान से काम कीजिए, देखिए एक एक पॉइंट चेक कीजिए, आपको मालूम हो जाएगा। तो देखिए टीवी तो रनिंग हो गया, अब मैं इस पर वीडियो लगाऊंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा इसका वीडियो कैसा आ रहा है। तो गाइड्स आई होप कि गाइड्स आप लोगों को समझ में आ चुके हैं कि कैसे चेक करना है स्टैंड बाई प्रॉब्लम का। तो rules by step by step मैं आपको बता दिया, आप देख सकते हैं। मैं इस पर वीडियो दूंगा तो फिर से आप देख लीजिए, मैं फिर से लाइन दिया इसको, तो इसका इंडिकेटर एक बार ही ग्लो हुआ, जैसा कि पहले बार बार ग्लो हो रहा था। और टीवी भी हमारा जो सही है अभी चल रहा है टीवी।
ओके, अभी देखिए आप पिक्चर कितना अच्छा आ रहा है। ओके गाइड्स, तो बस घर बैठे आप काम सीखिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग जो CRT TV का काम है, और भी अदर्स कंपोनेंट्स इलेक्ट्रॉनिक्स का मैं सामान का वीडियो डालता हूँ, आप घर बैठे ही काम सीख सकते हैं। तो जुड़े रहिए चैनल के साथ और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।